Hello guys, computer skill test का आपका जो एग्जामिनेशन होने जा रहा है, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। एक बारी मैं आपको क्वेश्चन भी पढ़ के बता दूं। Create a spreadsheet with the following data and format. तो आपको ये डेटा जो है वो क्रिएट करना है। पॉइंट नंबर बी में आपको कहा गया है calculate the total sales and average sales for each zone using the functions. Define letter Y or N for target achieved column using the function if the average sales is 100 or more, target achieved is S, otherwise N. Make the heading row column bold 14 point and center align numeric figures are to be right aligned in the table. Average sales is to be arranged in ascending order of value. Draw a pie chart using average sales of each of the zone. तो इस क्वेश्चन को हम लोग जल्दी से सॉल्व करेंगे। ऑलरेडी मैंने आपको बताया हुआ है कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो हम लोग एक बार ही हमारे क्वेश्चन में आ जाते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पाओगे, इसे आपको क्रिएट करना है। किस तरीके से क्रिएट करना है ऑलरेडी मैंने काफ़ी वीडियोस में बताया हुआ है। अगर ये ऊपर नीचे अगर यहाँ पर टाइप किया हुआ है तो अल्टर प्लस इंटर से आपको इसे सेपरेट करना है। अगर आप यहाँ पर ओनली इंटर प्रेस करोगे तो ये नहीं होगा, अल्टर एंड इंटर की का आपको यूज़ करना है। एंड यहाँ पर जैसे कि आप देख पाओगे यहाँ पर थर्ड है एंड अल्टर इंटर का आपको यूज़ करना है एंड उसके नीचे में आपको टेक्स्ट टाइप करना है। यहाँ पर आ जाएगा fourth and alter enter and Q T R. And total sales निकालने के लिए जो फॉर्मूला है, जैसे कि मैंने मैंने इसे पूरा डिलीट कर देता हूँ। तो टोटल सेल्स निकालने के लिए जिस भी सेल में आपको टोटल सेल निकालना है वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इज इक्वल टू का साइन आप दे दोगे, एस यू एम सम आपको टाइप करना है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे सम आ जाएगा। डबल क्लिक करके भी आप यहाँ पर इसे जो है ले सकते हो या फिर टैब का आपको यूज़ करना है तो सम आ जाएगा। तो जितने भी सेल का आपको सम करना है उसे आपको सिलेक्ट करके ब्रैकेट को क्लोज कर देना है, देन इंटर आप प्रेस कर दोगे तो आप देख पाओगे टोटल सेल जो है यहाँ पर निकल कर आ जाएगा। एंड इस तरीके से आपको नीचे ड्रैग कर देना है। एवरेज सेल अगर आपको निकालना है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा, इज इक्वल टू का साइन दे देना है, देन एवरेज जो है आपको टाइप करना होगा। तो आप देख पाओगे एवरेज यहाँ पर आ चुका है। इसे आपको डबल क्लिक कर देना है या फिर टैब का यूज़ आप कर सकते हो। देन जिन भी सेल्स का आपको एवरेज निकालना है तो उन्हें आपको सिलेक्ट कर देना है, देन ब्रैकेट को कर दोगे आप क्लोज एंड इंटर प्रेस कर दोगे तो यहाँ पर एवरेज निकल कर आ जाएगा। तो एवरेज में यहाँ पर जो डेसिमल्स होंगे यहाँ से आप इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो। अगर यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा तो डिक्रीज हो चुका है एंड यहाँ पर इंक्रीज आपको कर देना है। एंड सिंपली आप इसे नीचे ड्रैग करोगे तो इस तरीके से आपका यहाँ पर आंसर निकल कर आ जाएगा। उसी तरीके से टारगेट अचीव्ड का आपको एक क्वेश्चन दिखेगा। एक बारी मैं आपको बता दूं तो टारगेट जो अचीव्ड है column using the function if, तो IF function का आपको यूज करना है। एवरेज सेल अगर 100 और मोर है तो जो है टारगेट अचीव्ड के लिए यस आपको देना है एंड अगर उसके अलावा अगर 100 के नीचे अगर उनका टारगेट है तो एन आपको करना है, यानी नो।
तो इसके लिए जो फॉर्मूला होगा वो होगा सिंपली इस सेल पर आपको क्लिक करके इज इक्वल टू का साइन दे देना है। IF function का यूज करने के लिए कहा गया है तो इफ आपको टाइप कर देना है, तो इफ यहाँ पर आ जाएगा, तो इफ पर हम लोग डबल क्लिक करेंगे तो जो एवरेज सेल्स होगा, तो एवरेज सेल वाला जो कॉलम होगा वो आपको क्लिक कर देना है। इसे ग्रेटर देन और इज इक्वल टू, तो ग्रेटर देन या इज इक्वल टू कितना, हंड्रेड, हंड्रेड कहा गया आपको। यहाँ पर एक बार हम लोग देख लेते हैं हंड्रेड, तो हंड्रेड यहाँ पर आपको टाइप कर देना है, देन कॉमा दे दोगे and then double inverted comma में आपको वाई कर देना है एंड डबल इन्वर्टेड कॉमा को कंप्लीट कर दोगे, अदरवाइज एन, तो कॉमा देके डबल इन्वर्टेड कॉमा में एन टाइप कर दोगे एंड डबल इन्वर्टेड कॉमा को कंप्लीट कर दोगे एंड ब्रैकेट को क्लोज कर दोगे एंड देन इंटर प्रेस कर दोगे। तो आप देख पाओगे सौ के ऊपर इनका एवरेज सेल है, तो यहाँ पर यस आ चुका है। यहाँ पर सौ के नीचे जो टारगेट है वो वेस्ट जोन का है, तो यहाँ पर एन आना चाहिए। तो इसे सिंपली हम लोग जब ड्रैग करेंगे तो आप देख पाओगे यहाँ पर Y Y and N Y आ चुका है, क्योंकि ये जो हंड्रेड के नीचे यहाँ पर एवरेज सेल निकाला गया है। तो इसी टाइप के क्वेश्चंस जो है आपको एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, तो इन क्वेश्चंस को आपको जरूर से सॉल्व जरूर से करना है। कुछ भी अगर आपको पूछना होगा, कोई भी अगर आपको डाउट होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। इसके बाद जो आपको ड्रॉ करने के लिए कहा गया है pie chart using average sales of each of the zone. तो एवरेज सेल का जो है आपको पाई चार्ट निकालना है, तो एवरेज सेल को आपको सिलेक्ट कर देना है। इंसर्ट टैब पर आप चले जाओगे एंड इंसर्ट टैब पर जाने के बाद में यहाँ पर आप देख पाओगे यहाँ पर आपको काफ़ी सारे चार्ट्स के ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ से आपको पाई चार्ट ले लेना है, इंसर्ट पाई और डोगनट चार्ट यहाँ पर आया हुआ है, तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे। Two D and three D pie charts भी है, तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन में कहा जाएगा कि कौन सा पाई चार्ट जो है आपको चाहिए, तो पाई चार्ट भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चंस जो है आपको एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, तो ज़रूर से आपको इस बुक को download करना है जिसमें आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। Model practice set plus previous year question papers आपको मिल जाएंगे computer skill test के। कुछ भी अगर आपको पूछना होगा, कुछ भी डाउट होगा तो आप मुझे पर्सनली व्हाट्सअप पर भी मैसेज कर सकते हो। Thank you very much guys for watching the video. Please like करिए इस वीडियो को, शेयर करिए अपने फ्रेंड के साथ एंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching guys.